आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
सवाल है प्रक्रम सी ठोस बदल रहा है सी गैस में के लिए एंथैल्पी है। चार विकल्प दिए हुए हैं। पहला है गलन की एंथैल्पी, दूसरा है वाष्पीकरण की एंथैल्पी, तीसरा है दहन की एंथैल्पी और चौथा है ऊर्ध्वपातन की एंथैल्पी। देखो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं गलन की एंथैल्पी का क्या मतलब है। नाम से पता पड़ रहा है यहाँ पर कौन सी अभिक्रिया होगी, गलन अभिक्रिया होगी, यानी कि जो आपका सॉलिड यानी कि जो ठोस होगा वह क्या हो जाएगा, गल के किसमें बदल जाएगा, द्रव में बदल जाएगा। अगर इस अभिक्रिया के दौरान अगर मैं कहूँ गलन की एंथैल्पी का मतलब क्या है, ठोस जब द्रव में बदलता है यानी कि जब आपका एक मोल ठोस द्रव में बदलता है उस दौरान जितना एंथैल्पी में परिवर्तन आएगा वही गलन की क्या होगी, एंथैल्पी होगी। लेकिन यहाँ पर शर्त होती है, यहाँ पर जो दाब होगा वह एक वायुमंडलीय होगा। क्या होगा, एक वायुमंडल दाब होता है। ठीक है, तो इसका मतलब ये तो सॉलिड से गैस में जा रही है, इसका मतलब यहाँ गलन की एंथैल्पी परिभाषित नहीं होगी। दूसरा दे रखा है वाष्पीकरण की एंथैल्पी। नाम से पता पड़ रहा है वाष्पीकरण अभिक्रिया करनी है हमको, और वाष्पीकरण अभिक्रिया क्या होता है वो हम समझते हैं। वाष्पीकरण अभिक्रिया क्या होता है, द्रव का किसमें बदलना, गैस में बदलना। तो हम कह सकते हैं एक वायुमंडल दाब पर, एक वायुमंडल दाब पर जब एक मोल द्रव, जब एक मोल द्रव गैस में परिवर्तित होता है उस दौरान जितनी एंथैल्पी में परिवर्तन आता है उसे वाष्पीकरण की एंथैल्पी कहते हैं। यहाँ पर द्रव किसमें कन्वर्ट बदल रहा है, गैस में, लेकिन हमारा जो प्रश्न है उसमें सॉलिड किसमें बदल रहा है, गैस में बदल रहा है, यानी कि ठोस गैस में, तो ये भी परिवर्तित नहीं होगी। तीसरा है दहन की ऊष्मा। दहन की एंथैल्पी का मतलब क्या है, अगर मैं किसी भी यौगिक का एक मोल ले लूं, किसी भी यौगिक के एक मोल को O2 की उपस्थिति में दहन करने पर जितनी ऊर्जा, जितनी एंथैल्पी में परिवर्तन आएगा उसे हम क्या कहते हैं, दहन की एंथैल्पी कहते हैं। तो यह दहन की एंथैल्पी इसी के लिए परिभाषित नहीं होगी। और चौथा है हमारा ऊर्ध्वपातन की एंथैल्पी। ऊर्ध्वपातन ये जो अभिक्रिया होती है वह अभिक्रिया होती है जब आपका सॉलिड किस में बदल जाए, आपका जो ठोस है वह किसमें बदल जाए, गैस में बदल जाए। इस अभिक्रिया को हम क्या कहते हैं, ऊर्ध्वपातन की अभिक्रिया। और हम बात करें ऊर्ध्वपातन की जो एंथैल्पी उसका मतलब क्या है, अगर आपका एक वायुमंडलीय दाब पर एक मोल ठोस हो, क्या हो, एक मोल ठोस को गैस में परिवर्तित करने के दौरान जितना एंथैल्पी में परिवर्तन आता है उसे हम एंथैल्पी की सॉरी ऊर्ध्वपातन की एंथैल्पी कहते हैं। और आपको दिख रहा है यहाँ पर जो कार्बन जो ठोस है वह कार्बन गैस में बदल रहा है, इसका मतलब कार्बन का ऊर्ध्वपातन हो रहा है। और यहाँ पर कार्बन के आगे कुछ भी नहीं, नंबर नहीं है, तो इसका मतलब यहाँ पर इसका गुणांक क्या है, वन। तो इसका मतलब एक मोल यहाँ पर ठोस कितने में बदल रहा है, एक मोल गैस में बदल रहा है। तो इसके लिए कौन सी आपकी एंथैल्पी परिवर्तित होगी, ऊर्ध्वपातन की एंथैल्पी। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।